Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपको इंची टेप का यूज़ कैसे करते हैं ये इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो वीडियो आप पूरा देख लो और वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत सारे जो लोग हैं जो चैनल को देखने के बाद वीडियो देखने के बाद चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी क्लिक करें ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूँगी उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे हम इंची टेप का यूज़ कैसे करते हैं। अब देखिए, जब हम इंच इंची टेप का यूज़ करते हैं तो जैसे बेसिक लोगों के लिए ये वीडियो मैं बना रही हूँ। जैसे इंची टेप से कहते हैं कि एक इंच ले लो, जैसे सिलाई सीखने वाले जो होते हैं आ, उनको बोलते हैं कि एक इंच लो, तो समझ में नहीं आता जल्दी में कितना लेना है, तो ये एक इंच यहाँ पे आता है। एक नंबर जो दिखाई देता है वो एक इंच है, दो नंबर दिखाई देते हैं वो दो इंच है, तीन नंबर दिखाई देते हैं वो तीन इंच है। उसके बाद यहाँ पे आपको दे, देखना है डेढ़ इंच कैसे लेना है। डेढ़ इंच यानी कि एक और दो तीन, तीन लाइन छोड़ के यहाँ पे जो चौथी लाइन बड़ी वाली लाइन आती है तो यहाँ पे आधा इंच होता है, यहाँ से यहाँ तक आधा इंच होता है। तो ये एक इंच जो है उसके आगे आधा इंच लेंगे तो ये हमारा डेढ़ इंच बन जाता है। दो इंच पे यहाँ पे आता है, फिर से ढाई इंच पे इस तरह से यहाँ पे आता है, फिर तीन इंच यहाँ आता है, साढ़े तीन यहाँ आता है, इस तरीके से आता है। तो डेढ़, ढाई, साढ़े तीन, साढ़े चार, साढ़े पाँच, साढ़े छः, तो छः इंच जैसे छः, साढ़े छः बोलते हैं तो छः और आधा इंच आगे के साइड में लेना है। अब देखिए यहाँ पे आपको क्वार्टर इंच लेना है। क्वार्टर इंच लेना, जैसे हमने आधा इंच का तो ले ली दिया, बता दिया, अभी क्वार्टर इंच यानी कि सवा इंच लो। हम जैसे बोलते हैं कि सवा इंच लेना है, लेकिन जो नए सिलने वाले हैं, सिलाई का काम सीख रहे हैं, उनको ये समझ में नहीं आता है कि जल्दी जल्दी में सवा इंच यानी कि कहाँ तक लेना है। एक लाइन जो है, एक के साथ जो लाइन जुड़ी है ये छोड़ के आपको एक एक लाइन छोड़ के यहाँ पे दूसरी लाइन जो आती है यहाँ पे हमारा ये सवा इंच हो जाता है। यह सवा इंच होता है, एक लाइन छोड़ के ये बड़ी वाली लाइन आती है, यहाँ पे डेढ़ इंच होता है। एक लाइन छोड़ के ये लाइन आती है, यहाँ पे पौने दो इंच होता है, और एक लाइन छोड़ के ये बड़ी लाइन आती है, यहाँ पे आपका दो इंच बन जाता है। इसी तरीके से सवा इंच, डेढ़ इंच, पौने दो इंच और दो इंच, उसी तरीके से सवा दो इंच, ढाई इंच, पौने तीन इंच और तीन इंच, सवा तीन इंच, साढ़े तीन इंच, पौने चार इंच और चार इंच, इस तरीके से वो बन जाता है। उसके बाद यहाँ पे तो आपको ये समझ में आ गया कि क्वार्टर इंच यहाँ तक आता है, सवा इंच यानी कि यहाँ तक क्वार्टर इंच आता है। उसके बाद जैसे हमें आ, ब्लाउज़ का नाप लेते हैं। ये हुआ हमारा जैसे ब्लाउज़ के ऊपर नाप लेते हैं, लंबाई लेनी है हमें तेरह इंच, उसमें एक इंच प्लस करो तो यहाँ पे एक इंच यानी कि चौदह इंच, साढ़े तेरह आया तो यहाँ पे साढ़े तेरह आता है तो साढ़े चौदह इंच लेना पड़ता है। तो जो सीखने वाले हैं, जो बेसिक वीडियो मैं बना रही हूँ, जो सीखने वाले हैं उनके लिए मैं ये वीडियो बनाया है। उसके बाद जैसे हम ब्लाउज़ का नाप लेते हैं, ब्लाउज़ का नाप हमें सेंटीमीटर में लेना पड़ता है। जैसे ये हमारा इंच में है और जो कुछ भी मैं सिखाती हूँ ये इंच में सिखाती हूँ। इंच में क्या हो जाता है, ये जैसे जिनको भी नहीं आता है वो भी जल्दी से सीख जाते हैं। लेकिन जो सेंटीमीटर होता है उसमें बहुत सारा कैलकुलेशन करना पड़ता है और जो सीखने वाले हैं उनको जैसे इंच में अच्छा लगता है, सेंटीमीटर में बहुत ही कम लोग सीखते हैं। अब देखिए ये ऊपर की साइड जो है ये इंच में है और नीचे के साइड में आपको दिखाई दे रहे होंगे, दे रहे होंगे ये नंबर्स, ये आपके सेंटीमीटर में है। जब हम ब्लाउज़ का नाप लेते हैं तो ये सेंटीमीटर में, यानी कि ब्लाउज़ का कपड़ा नापते हैं तो हम सेंटीमीटर में नापते हैं। जैसे सेवेंटी फाइव इंच, ये देखिए यहाँ पर तक सेवेंटी फाइव इंच आता है तो ये हमारा ब्लाउज़ का यहाँ तक एटी पॉइंट, जैसे टेलर लोग बोलते हैं कि अस्सी पॉइंट लेके आओ तो यहाँ तक नापते हैं, नापते हैं। घर में कपड़ा होता है वो आपको समझ में नहीं आता है तो यहाँ से आपको एक इंच से एक से अस्सी तक नापना है तो ये सेंटीमीटर में आपका ब्लाउज़ का नाप निकल जाएगा। या एक मीटर बनाना है, एक मीटर करना है तो आपको क्या करना है, चालीस इंच लेना है। ये देखिए मीटर में बनाना है, मीटर में आप लेंगे तो यहाँ पे इंच में कपड़ा नापना है तो चालीस तक लग लेंगे आप तो ये एक मीटर कपड़ा निकल जाता है। आधा मीटर होगा तो बीस इंच लेना है यहाँ पे आपको, ये देखिए यहाँ पे आपको लेना है बीस इंच तक, यानी कि आधा मीटर निकल जाता है। जैसे सलवार सूट का कपड़ा होता है हमें मीटर में नापना पड़ता है, और किस कोई चीज़ का जैसे घाघरा हो या और भी बनाना चाहते हैं, फ्रॉक हो, तो उसका कपड़ा जो है वो मीटर में नापना पड़ता है, तो चालीस इंच का एक मीटर बन जाता है। जैसे आपको दो मीटर करना है, कपड़े को डबल करो और चालीस तक नापो, नहीं तो अस्सी, एक बार चालीस लेना है फिर से एक बार चालीस लेना है, नहीं तो कपड़े का आप डबल करना है और चालीस तक करना है, यानी कि आपका दो मीटर कपड़ा निकल जाएगा। आपको ढाई मीटर कपड़ा लेना है तो चा ढाई मीटर लेना है तो अस्सी पॉइंट लेना है, यानी कि कपड़े को डबल करना है, चालीस तक नापना है, उसके आगे आपको बीस इंच लेना है, तो आपका ये ढाई मीटर कपड़ा निकल जाता है। तो यहाँ पे आप मीटर में नापना है तो इंच में इस साइड में नापो और सेंटीमीटर में नापना है तो इस साइड में नापो। ब्लाउज़ का जो कपड़ा होता है वो सेंटीमीटर में नापते हैं और जो सलवार सूट का कपड़ा होता है वो इंच में नापते हैं। तो यहाँ पे मैंने बहुत सिंपल तरीके से आपको समझाया है, जैसे क्वार्टर इंच समझाया है, आधा इंच समझाया है, पौन इंच समझाया है और एक इंच कैसे लेते हैं वो भी समझाया है। ब्लाउज़ का कपड़ा सेंटीमीटर में कैसे नापते हैं वो भी समझाया है और इंच में मीटर में कपड़ा कैसे नापते हैं वो भी मैंने आपको बताया है।
तो इस वीडियो में जो भी कुछ समझ में नहीं आया होगा आप कमेंट्स बॉक्स में मुझे पूछ सकते हैं, मैं उसके ऊपर वीडियो बना के फिर से आपको सिखाऊंगी। और वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.